नमस्कार दोस्तों, अभी Israel का वार बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो चुका है। Israel इतना एग्रेसिवली अटैक कर रहा है कि मृतकों की संख्या धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। ऐसे में दोस्तों अभी दुनिया भर के मीडिया रिपोर्ट से यही पता चल रहा है कि Israel का वार हाल फिलहाल में थमने वाला नहीं है। Israel कंप्लीट विन ना पाने तक अपने आप को नहीं रुकेगा। एंड Israel को अभी यूएसए का मिलिटरीली फुल सपोर्ट भी मिल चुका है। एंड उसके साथ साथ यूएसए ने Israel को 8 बिलियन डॉलर का एक पैकेज भी प्रोवाइड कर दिया है, जिससे तो ये एकदम से कन्फर्मली पता चल चुका है कि Israel गेंद मार देगा। जी हाँ दोस्तों, Israel लिटरली गेंद मार देगा। लेकिन दोस्तों अभी तो गेंद मारा जा रहा है हमारे Stock Market का। वैसे तो दोस्तों इस Israel के वार से हमें कुछ ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा जो बाज़ार है वो लॉन्ग टर्म में भागने ही वाला है। एंड हम लोग लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स है। एंड जो लोग ट्रेडर्स है, जो लोग डेली बेसिस पर ट्रेड करते हैं, उन लोगों को भी एक अच्छा मौका मिल गया है। वो लोग चाहे तो शॉर्ट सेलिंग करके पैसा कमा सकते हैं। तो जो लोग Stock Market को अच्छे से समझते हैं उन लोगों को दोनों ही ओर फ़ायदा मिलेगा। लॉन्ग टर्म में आप, आप लोगों को इन्वेस्टमेंट से फ़ायदा मिलेगा एंड अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हो तो फिर आप लोग शॉर्ट सेलिंग करके पैसा कमा सकते हो। तो Stock Market के रिलेटेड आप लोगों को चिंता करने का कुछ भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो लोग नए एंट्री है, जिन जिन लोगों ने टॉप पोजीशन में अपने Stocks को होल्ड करके रखा है, उन लोगों का भी गेंद फट रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, जिस किसी ने एक स्टॉक को एकदम से टॉप पर ख़रीदा है एंड अगर वहाँ से स्टॉक का शेयर प्राइस नीचे गिर रहा है तो वो बेचारा तो मतलब एकदम रोएगा ना। जैसे कि दोस्तों मैं अपना खुद का एग्जांपल देता हूँ, मैंने ऐसे बहुत सारे कंपनियों को सौ सौ रुपये में ख़रीदा था एंड अभी उनका शेयर प्राइस दो सौ, चार सौ, छः सौ पर है। अभी अगर उनके अंदर गिरावट होगा तो मुझे कुछ भी टेंशन नहीं है, क्योंकि मुझे पता है वो स्टॉक जो है वो आने वाले दिनों में और ऊपर भाग जाएंगे। लेकिन दोस्तों जिस किसी ने उस स्टॉक को दो सौ रुपये में ख़रीदा होगा, जिस किसी ने उस स्टॉक को चार सौ रुपये में ख़रीदा होगा, तो उस बेचारा का तो अभी फट रहा होगा ना। वो बेचारा तो अभी यही सोच रहा होगा, हे भगवान ऊपर कैसे चले जाए एंड मैं एग्जिट कर लूँ। समझ पा रहा हूँ ना दोस्तों। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों से बस इतना ही बोलना चाहूँगा कि आप लोग Stock Market क्रैश के बारे में सोच सोच के खुद का दिमाग का भजिया मत कीजिए और देखिए अपने Stocks के ऊपर फोकस कीजिए। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो आज दुनिया भर का बाज़ार गिर रहा था, पूरा का पूरा इंडेक्स में हमें गिरावट दिखाई दे रहा था। लेकिन वही दूसरी ओर TCS यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस में हमें लगभग आधा परसेंट या फिर लगभग एक परसेंट से भी ज़्यादा का उछाल दिखाई दे दिया था। एंड इस उछाल के पीछे का वजह था कंपनी का बायबैक। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि कंपनी ने बायबैक का अनाउंसमेंट किया था एंड इस बायबैक के न्यूज़ के वजह से आज TCS के अंदर एक अच्छा खासा पॉजिटिविटी दिखाई दिया। तो देखिए दोस्तों बाजार गिर रहा था लेकिन इस कंपनी के अंदर क्यों गिरावट नहीं हुआ, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, कंपनी ने कुछ स्ट्रांग डिसीजन लिया है, जिस डिसीजन के इफेक्ट के वजह से आज इस कंपनी के अंदर हमें एक पॉजिटिव व्यू दिखाई दिया। वैसे ही दोस्तों अगर आप लोग अच्छे कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करोगे तो लॉन्ग टर्म में आप लोगों को फ़ायदा ही मिलेगा।
TCS के अलावा आज हमें डेल्टा कॉरपोरेशन में भी एक बड़ा तेज़ी दिखाई दिया, लेकिन दोस्तों याद रखना ये जो तेज़ी है ये तेज़ी आपका गेंद फाड़ सकता है। TCS एक अच्छा कंपनी है, लेकिन डेल्टा कॉरपोरेशन अभी तकलीफ में है। एंड मैं आप लोगों को ये भी बता देना चाहूँगा, आज के दिन पर डेल्टा डेल्टा कॉरपोरेशन में ये जो तेज़ी दिखाई दे रहा है ना, ये तेज़ी एक फेक तेज़ी है, ये तेज़ी एक फेक रैली है। क्योंकि देखिए हाल फिलहाल में सात तारीख को जो जीएसटी मीटिंग हुआ था, वहाँ पर ऑनलाइन गेमिंग्स के ऊपर कुछ भी छूट नहीं दिया गया है, जिसके बाद से मुझे कॉन्फर्मली पता था कि डेल्टा कॉरपोरेशन का गेंद फटने वाला है। लेकिन जबकि इस कंपनी के अंदर बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर फंसे हुए हैं, वो लोग अपने पैसे को किसी भी तरीके से रिकवर करेंगे। तो अभी कुछ समयों के लिए या फिर कुछ टाइम के लिए या फिर कुछ ट्रेडिंग सेक्शन के लिए इस कंपनी के अंदर पॉजिटिविटी या फिर तेज़ी दिखाई देगा। बाद में देखना दोस्तों, अगर इस कंपनी के रिलेटेड कुछ भी गुड न्यूज़ नहीं आएगा, अगर जीएसटी काउंसिल के अंदर इस कंपनी के बारे में कुछ भी अच्छा खबर नहीं आएगा, तो कंपनी का शेयर प्राइस लिटरली ताश के पत्तों की तरह बिखर जाएगा। तो इस कंपनी से दूर रहिए। नेक्स्ट अभी हम लोग थोड़ा सा Fineotex केमिकल लिमिटेड के बारे में भी डिस्कशन कर लेते हैं। दोस्तों एफसीएल के शेयर प्राइस में आज एक बहुत बड़ा गिरावट हुआ, लगभग चार दशमलव तीन आठ परसेंट का एक भयंकर गिरावट इस कंपनी के अंदर दिखाई दिया। देखिए दोस्तों, एक तो Israel वार के वजह से STOCK MARKET गिर रहा है, तो वो एक फैक्टर है जिसके वजह से Fineotex केमिकल का शेयर नीचे गिरा। लेकिन दोस्तों जो क्रूड ऑयल के प्राइस में वोलाटिलिटी दिखाई दे रहा है ना, उस वोलाटिलिटी के वजह से भी इस केमिकल कंपनी में एक बड़ा गिरावट हुआ। बहुत सारे लोग अभी इस कंपनी के अंदर फंस चुके हैं। देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कंपनी बहुत अच्छा है, कंपनी बहुत शानदार है, लेकिन अगर आप लोग टॉप पे खरीद के बैठोगे ना तो आप लोगों को नुकसान होगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, कंपनी के अंदर आप लोगों को एक टॉप प्राइस दिखाई देगा लगभग चार सौ रुपीज़ के आसपास। और जिस किसी ने भी इस कंपनी को इस चार सौ रुपीज़ के आसपास के लेवल पर ख़रीदा होगा, तीन सौ पचास या फिर चार सौ के लेवल पर ख़रीदा होगा, उसको तो ज़रूर ज़रूर इस कंपनी के अंदर लॉस ही होगा। लेकिन इस कंपनी के अंदर होने वाले लॉस के वजह से जो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान है, मैं उन लोगों को बस एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा कि कंपनी ने लॉन्ग टर्म में आप लोगों को बारह सौ परसेंट यानी कि लगभग ट्वेल्व टाइम्स रिटर्न दिया है। एंड कंपनी एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। कंपनी का क्वार्टरली नतीजा बहुत अच्छा आता है। कंपनी ने हाल फिलहाल में लगभग 25.68 करोड़ का नेट इनकम किया था। तो चिंता मत कीजिए, कंपनी आप लोगों को लॉन्ग टर्म में पैसा देगा, कंपनी आप लोगों को लंबे समय अवधि में अच्छा खासा रिटर्न देगा। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, पाँच साल में कंपनी ने 682% का रिटर्न दिया है, लगभग सेवन गुना पैसा हो चुका है इस कंपनी के अंदर आपका। तो आप लोगों को और क्या ही चाहिए, लंबा इंतजार कीजिए, अच्छा कंपनी है, अच्छा पैसा देगा। लेकिन अगर आप लोग दो दिन पकड़ के, दो महीना पकड़ के, छः महीना पकड़ के ये सोचोगे कि आप लोग मालामाल हो जाओगे, तो वैसा नहीं होता है दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग कुछ ऐसे कंपनियों के बारे में बात कर लेते हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट करना अभी आप लोगों का खटिया खड़ा कर सकता है। जैसे कि दोस्तों ये company Sarveshwar Foods limited, company ने हाल ही में ही बोनस स्प्लिट का ढोंग रचा था एंड कंपनी का बोनस स्प्लिट को देखकर बहुत सारे लोगों ने इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया था। लेकिन अभी कंपनी के अंदर लगातार लोअर सर्किट लग रहा है। क्या है दोस्तों, अभी कंपनी के अंदर लगातार डेली बेसिस पर लोअर सर्किट अपर सर्किट का खेल खेला जा रहा है। आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे लोअर सर्किट, यहाँ पे लोअर सर्किट, यहाँ पे लोअर सर्किट, यहाँ पे दोबारा अपर सर्किट एंड यहाँ पे दोबारा लोअर सर्किट। तो इस कंपनी के अंदर जिन जिन लोगों का पैसा फंसा हुआ है, इस कंपनी के अंदर जिन जिन लोगों का पैसा रुका हुआ है, मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहूँगा, जब कभी भी आप लोगों को मौका मिले इस कंपनी से निकल जाओ, क्योंकि दोस्तों कंपनी ने ऑलरेडी बोनस स्प्लिट के वजह से बहुत ज़्यादा तेज़ी देख लिया है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों, ये देखिए इसका छः महीने का डाटा दिखा देता हूँ। यहाँ से देखिए दोस्तों, यहाँ तक जब कंपनी ने बोनस का अनाउंसमेंट किया था तब बोनस स्प्लिट से पहले ही कंपनी के अंदर एक बड़ा तेज़ी आ गया था एंड वो जो तेज़ी आया था वो तेज़ी कहीं ना कहीं पर एक प्रॉफिट बुकिंग देखेगा एंड जबकि अभी बाज़ार के अंदर गिरावट हो रहा है तो इस कंपनी में भी अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग होएगा। और जो जो लोग, जो जो बड़े बड़े ऑपरेटर्स इस कंपनी के अंदर बैठे हुए हैं वो लोग तो अपना नुकसान नहीं कर पाएंगे ना। देखिए दोस्तों, ऑपरेटर्स को कभी नुकसान नहीं होता है। जो लोग STOCK MARKET को ऑपरेट करते हैं उनको कभी नुकसान नहीं होता है। वो अपना पैसे को किसी भी प्रकार से निकाल लेंगे और फंसेंगे यहाँ पर कौन फंसेंगे, आप जैसे छोटे छोटे रिटेल इन्वेस्टर। तो कृपया इस कंपनी के अंदर से सोच समझ कर टाइम देखते ही निकल जाए। नेक्स्ट दोस्तों एक और कंपनी है RCOM, जिसको आप लोग रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड के नाम से जानते हो। दोस्तों इस कंपनी के अंदर अभी लोगों का घोड़े लगने वाला है। जिस किसी ने भी इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा है वो बेचारा का तो कैपिटल अभी ख़त्म भी हो सकता है। क्योंकि देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोग इस कंपनी को अंबानी के नाम के साथ जुड़कर देखते हैं, बहुत सारे लोग इस कंपनी को 5G penny stock बोलते हैं, बहुत सारे लोग इस कंपनी को मल्टी बैगर Penny Stock बोलते हैं। तो फिर देखिए इस मल्टी बैगर Penny Stocks ने लोगों के साथ क्या किया है। जिस किसी ने भी इस कंपनी के अंदर हज़ार रुपये का भी इन्वेस्टमेंट किया रखा होगा, अभी वो बेचारे के पास एक रुपया तक भी नहीं बचा होगा। समझ पा रहा हूँ दोस्तों, लगभग 99 या फिर लगभग 100% का नुकसान हो चुका है इस कंपनी के अंदर। लोगों का पैसा, लोगों का घर, लोगों का इज्जत, लोगों का सब कुछ इस कंपनी ने लूट दिया है। मतलब कि दोस्तों कंपनी ने एकदम से नीचे झुकाया है लोगों को एंड अपना औजार निकाल के लोगों का गेंद मारा है, वो भी बिना तेल के। और आप लोगों को एक और छोटा सा दिखा देता हूँ, इसको देखने के बाद आप लोग समझ जाओगे कि ये कंपनी कितना शानदार है। ये देखिए दोस्तों, ये कंपनी कितना शानदार है। रेवेन्यू नेगेटिव पर, नेट इनकम लॉस में, उसके साथ दोस्तों नेट प्रॉफिट मार्जिन भयंकर नेगेटिव पर। तो जो कंपनी हर एक चीज़ को नेगेटिवली शो करता है उस कंपनी के अंदर क्यों इन्वेस्टमेंट कर रहे हो? और अगर आप लोगों को लगता है ना कि ये Penny Stock आगे चलकर मल्टी बैगर बनेगा, तो लिटरली आप लोगों को STOCK MARKET के अंदर बर्बाद होने से कोई भी नहीं बचा पाएगा।
दोस्तों, एक और अस्सी पैसे के छोटे से Penny Stock के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कंपनी का नाम है Supreme Engineering लिमिटेड। दोस्तों, आज के दिन पर इस कंपनी के अंदर पाँच दशमलव आठ आठ परसेंट का गिरावट दिखाई दिया। ये कंपनी भी सर्किट के ऊपर चलने वाला कंपनी है। कंपनी के अंदर बस और बस अपर सर्किट लोअर सर्किट ही दिखाई देता है। पिछले वन मंथ में कंपनी के अंदर कमाल का तेज़ी दिखाई दिया था, लेकिन दोस्तों ये तेज़ी ख़त्म हो चुका है एंड अभी ये तेज़ी बहुत सारे लोगों को डुबा के मारने वाला है, क्योंकि दोस्तों कंपनी लगभग एक टाइम पर चार रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था। एक टाइम पर ये कंपनी चार रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था 2021 में, लेकिन आज ये कंपनी ओनली एंड ओनली 80 पैसे पर आ चुका है। तो खुद सोचिए, जो कंपनी साठ सत्तर परसेंट ऑल टाइम हाई से नीचे गिर चुका है, कुछ तो खराब ही होगा कंपनी में ना। ऐसा नहीं है ना कि कोई कंपनी अच्छा है, कोई कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है एंड उसके अंदर गिरावट हो जाएगा। अगर कोई फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी नीचे गिरता है तो वो एक दो महीने में या फिर एक दो दिन में ऊपर उठ जाता है। लेकिन अगर एक कंपनी कुछ समय से नहीं, लॉन्ग टर्म में ही सत्तर परसेंट नीचे गिर चुका है एंड ऊपर उठने का नाम तक भी नहीं ले रहा है, तो समझ जाओ कि कंपनी के अंदर कुछ खराबी है, कंपनी के अंदर कुछ घटियापंती है, जिसके वजह से ही कंपनी के शेयर प्राइस में इतना गिरावट हो चुका है। तो देखिए, कंपनी का जो टोटल मार्केट कैप है वो सिर्फ और सिर्फ बीस करोड़ का ही है। एंड छोटे छोटे जो कंपनी होते हैं ना, वहाँ पर ऑपरेटर्स का बहुत ज़्यादा गंदा खेल होता है। एंड इस कंपनी का नेट इनकम भी लगभग 61 लाख का नेगेटिव पर है। कंपनी इकसठ लाख का नुकसान करके बैठ रहा है। एंड कंपनी का जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो भी भयंकर नेगेटिव में जा चुका है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्रॉफिट मार्जिन है वो 155 परसेंट नेगेटिव में है। तो समझ जाओ कि कंपनी के अंदर नेगेटिविटी भरा पड़ा है। अगर आप लोग नेगेटिविटी की कंपनी को चूज़ करोगे, अगर आप लोग नेगेटिव मार्केट में नेगेटिविटी के कंपनी को चूज़ करोगे ना, तो खुद के गेंद में खुद कुल्हाड़ी मार के बैठोगे, समझ जाओ। नेक्स्ट एक और कंपनी है S B F C limited, जिसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई ये कंपनी सौ रुपये तक कब जाएगा। तो फिर मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था, जब तक कंपनी का शेयर प्राइस 88 से लेकर 90 रुपीज़ के पार नहीं जाता है तब तक आप लोग इस कंपनी के अंदर कोई भी बड़ा तेज़ी नहीं देख पाओगे। और आप लोग देखिए दोस्तों, मैंने जो बताया था वही सेम चीज़ हुआ। कंपनी ने लगभग 88 के लेवल पर या फिर लगभग 87 के लेवल पर एक के रेजिस्टेंस जोन को पकड़ा एंड ऊपर से कंपनी को एक बड़ा रीजन मिल गया स्टॉक मार्केट क्रैश का, एंड बाजार के क्रैश के साथ साथ स्टॉक भी क्रैश हो गया। समझ पा रहे हो ना मैं क्या बताने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। एक तो कंपनी का जो रेजिस्टेंस लेवल था उसको कंपनी ने टच किया, ऊपर से कंपनी को एक बड़ा रीजन मिल गया Israel के वार के रूप में कि बाज़ार गिर रहा है, स्टॉक मार्केट गिर रहा है, फाइनेंस के सेक्टर गिर रहा है, तो हम भी गिर जाते हैं। तो फिर देखिए, अगर आप लोग कंपनी के अंदर शॉर्ट टर्म में रिटर्न कमाने के लिए बैठे हो तो आप लोगों को यहाँ पर अभी कुछ नहीं मिलने वाला है। हाल फिलहाल के सिचुएशन में तो आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है। इसके अंदर आप लोगों को थोड़ा सा लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है। अगर आप लोग थोड़ा सा लंबा इंतज़ार करोगे तो फिर कंपनी का शेयर प्राइस 100 नहीं बल्कि 100 के पार भी जा सकता है, क्योंकि कंपनी बहुत ही ज़्यादा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। लेकिन अभी स्टॉक का जो पी है, पी रेशियो अभी जो स्टॉक का है वो 53 के ऊपर है, जो इस कंपनी को थोड़ा नहीं अभी बहुत ही ज़्यादा रिस्की बना देता है इस नेगेटिविटी के माहौल में। तो कंपनी अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए रखोगे तो फ़ायदा कमाओगे, अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए छटपटाओगे तो गेंद मरवाओगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि अभी-अभी मैंने अपने चैनल के ऊपर बहुत शानदार शानदार वीडियोस भी अपलोड किया है। अगर आप लोग चाहो मेरे चैनल के ऊपर जाकर इन सारे वीडियोस को एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों अगर आप लोग टाटा टेक्नोलॉजीज़ का आईपीओ के बारे में जानना चाहते हो, जाओ देख लो मेरे चैनल के ऊपर बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं जो आप लोगों को अच्छा खासा मदद करेंगे आने वाले दिनों में। ठीक है दोस्तों, आखिर में थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट के बारे में बात कर लेते हैं कि दुनिया भर के बाज़ार के अंदर अभी क्या हो रहा है। आप लोग देख सकते हो हमारा बाज़ार का जो होना था वो ऑलरेडी हो चुका है, ये तो ऑलरेडी पास्ट वाली बात है, ये ऑलरेडी दिन में बीत चुका है। लेकिन अभी रात में जो हो रहा है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि देखिए Israel के वार में अमेरिका भी डायरेक्टली इन्वॉल्व है। मतलब कि अमेरिका ने ऑलरेडी पैसा दे दिया है, हथियार दे दिया है Israel को, लेकिन अमेरिका के बाज़ार के अंदर लगभग 0.02 मतलब कि थोड़ा सा पॉजिटिविटी दिखाई दे रहा है। तो अगर आप लोगों को अमेरिका के बाज़ार की ओर से पॉजिटिविटी का सिग्नल दिखाई दे रहा है तो समझ जाओ कि हमारे बाज़ार के अंदर भी आने वाले दिनों में पॉजिटिविटी आ सकता है। लेकिन अभी तो अमेरिका का बाज़ार जस्ट ओपन ही हुआ है कुछ समय पहले, ये रात में एंड होगा एंड आप लोग सुबह उठ के देखना कि डो जोन्स जो है वो पॉजिटिव में क्लोज हुआ है या फिर नेगेटिव में। दोस्तों डो जोन्स के साथ साथ अगर आप लोग देखोगे एस एन पी 500 तो वहाँ पे जस्ट हल्का सा नेगेटिविटी है, 0.7% का एक हल्का हल्का सा नेगेटिविटी है। नैस्डैक में हमें एक आधा परसेंट के आसपास का गिरावट दिखाई दे रहा है, लेकिन दूसरे जो इंडेक्स है वहाँ पर हमें बहुत ही ज़्यादा भयंकर तेज़ी दिखाई दे रहा है। ये तो दोस्तों शायद छोड़ो, ये तो वोलाटिलिटी का इंडेक्स है जहाँ पर हमें तेज़ी दिखाई देने वाला था, लेकिन इसके अलावा दोस्तों दूसरे जो इंडेक्स है वहाँ पर भी हमें तेज़ी ही दिखाई दे रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग दुनिया भर के बाज़ार का डाटा को देखोगे ना, जो ऑलरेडी कुछ हद तक बंद हो चुके हैं, वहाँ पर भी हमें नेगेटिविटी दिखाई दे रहा है एंड कुछ जो ब्राज़ील वगैरह के बाज़ार है वहाँ पे भी हमें नेगेटिविटी दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज़ है जो मुझे खटक रहा है, वो ये है कि पूरी दुनिया भर का बाज़ार के अंदर सब कुछ नेगेटिविटी दिखाई देने के बावजूद अमरीकी बाज़ार के अंदर कैसे पॉजिटिविटी है। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट चीज़, रसिया का बाज़ार, रसिया का बाज़ार भी दोस्तों शानदार पॉजिटिव पर है। तो ओवरऑल चारों ओर से बाज़ार के अंदर हमें एक अच्छा खासा मिक्स रिव्यू देखने को मिल रहा है। रसिया का बाज़ार पॉजिटिव पर है एंड अमेरिका का बाज़ार हल्का फुल्का पॉजिटिव पर है। अगर अमेरिका का बाज़ार अंत भी पॉजिटिव पर होता है, अगर अमेरिका का बाज़ार आज एंड पॉजिटिव पर होता है ना, अभी भी देखिए दोस्तों 0.04% का एक पॉजिटिविटी सिग्नल दिखाई दे रहा है।
अगर ये पॉजिटिविटी का सिग्नल अंत तक कंटिन्यू रहेगा तो कल हम हमारे बाज़ार के अंदर एक अच्छा खासा रिकवरी का एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो फिर आप लोगों को इसी तरीके से कमाल कमाल के वीडियो टाइम पर मिल जाएंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, चैनल के ऊपर जाकर दूसरे वीडियोस को भी देखो। ये जो गिरावट है इनसे घबराओ मत, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करो, अच्छा कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करो, लाइफ में मज़े करो। जय हिंद।